एस्पायर कर अपने जज्बे को तू फायर कर एस्पायर कर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम student, welcome to Aspire online classes. मैं हूं आपका मैथमेटिक्स टीचर इरशाद इमरान। आज हम लेक्चर नंबर 22 में डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.1 के कुछ क्वेश्चंस। चलते हैं हम लेक्चर नंबर 22 की तरफ। सबसे पहले हम इसके लर्निंग आउटकम्स को देखेंगे। लर्निंग आउटकम में एक्सरसाइज 3.1 को डिस्कस करेंगे और फिर उसके कुछ क्वेश्चंस होंगे, just like question number 1, 2, 3, 4 and 5। ये पांच पहले क्वेश्चंस हम मैट्रिसेस चैप्टर्स के डिस्कस करेंगे। एक्सरसाइज 3.1 का हम पहला ही क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या है? If A is equal to matrices में दिया हुआ है 2, 3, 1 and 5 and B matrices दिया हुआ है 1, 7, 6 and 4, then show that first part में आप देख सकते हैं 4a minus three A is equal to A, यानी हमने प्रूव करके दिखाना है कि लेफ्ट साइड पर four A minus three A अगर सॉल्व करें तो वो राइट साइड पर किसके बराबर आए, ए मैट्रिसेस के बराबर आए। इसका सोल्यूशन है, सबसे पहले मैंने लेफ्ट हैंड साइड कंसीडर कर ली four A minus three A. अब आप देख सकते हैं मैंने इस ए की जगह ये वाला मैट्रिसेस रिप्लेस कर दिया, तो 4 एज इट इज, ए की जगह क्या आ गया 2 3 1 and 5 minus 3 as it is, फिर ए की जगह वही मैट्रिसेस रिप्लेस किया। 4 को अगर मैं मल्टीप्लाई करूं इस पूरे मैट्रिसेस से, क्योंकि 4 एक स्केलर नंबर है, स्केलर मल्टीप्लिकेशन है, 4 को 2 से करें तो 8, इसके साथ 12, यहाँ पे 4 आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा 20, minus as it is 3 को इनसे मल्टीप्लाई करें तो 6 9 3 एंड यहाँ पे क्या आ जाएगा 15। तो हम नेक्स्ट टाइम में देख सकते हैं 8 12 4 and 20 as it is minus 6 9 3 and 15। इन्हें सब्ट्रैक्ट करें, सब्ट्रैक्ट करने के लिए कंडीशन होती है दोनों के ऑर्डर का सेम होना जरूरी है मैट्रिसेस का। नेक्स्ट स्टेप में मैंने क्या किया, 8 में से 6 को लेफ्ट कर दिया, 12 में से 9 को, 4 में से 3 को और 20 में से 15 को माइनस करने से आपको नजर आ रहा है 8 में से 6 लेफ्ट करें तो 2 बचता है, 20 12 में से 9 लेफ्ट करें तो 3, 4 में से 3 लेफ्ट करें तो 1 और 20 में से 15 को लेफ्ट कर दे तो 5 बचता है। ये देख लें कि आप लोगों का कौन सा मैट्रिसेस है ए, तो ये आप लोगों की कौन सी साइड बन गई, राइट हैंड साइड। तो लेफ्ट हैंड साइड किसके बराबर है, राइट हैंड साइड के। क्वेश्चन नंबर 1 है, उसका सेकंड पार्ट है, उसमें भी आप देख सकते हैं इफ ए मैट्रिसेस जो दिया हुआ है वो 2 3 and 1 5 and B matrices 1 7 6 and 4। हमने शो क्या करना है सेकंड पार्ट में, थ्री बी यानी 3 को हम बी मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस और फिर 3 को ए मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई करें, वो किस चीज के बराबर आना चाहिए, 3 इंटू बी माइनस ए के। इसका सोल्यूशन देख लें, लेफ्ट हैंड साइड में क्या लिखा हुआ है, 3 into B minus three A.
आपने क्या करना है, three as it is, B की जगह मैंने ये वाला मैट्रिसेस रिप्लेस कर दिया, minus three as it is, A की जगह मैंने ये वाला मैट्रिसेस रिप्लेस कर दिया। पहले इस थ्री स्केलर नंबर से इस पूरे मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करें, फिर माइनस एज इट इज इस थ्री से इस स्केलर, इस स्केलर नंबर से इस मैट्रिसेस को अगर आप मल्टीप्लाई करें तो आप देख सकते हैं थ्री को वन से करें तो थ्री, थ्री को सेवन से करें तो twenty one, three six are eighteen and three four are twelve, minus as it is three को टू से करें तो सिक्स, थ्री को थ्री से करें तो नाइन, थ्री को वन से करें तो थ्री और थ्री को फाइव से करें तो फिफ्टीन। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं थ्री माइनस सिक्स, मैंने आपको पहले बता दिया था मैट्रिसेस की एडिशन और सब्ट्रैक्शंस के लिए उन दोनों मैट्रिसेस के ऑर्डर का सेम होना जरूरी है। तो मैंने थ्री में से सिक्स को लेफ्ट कर रहे हैं, ट्वेंटी वन में से नाइन लेफ्ट करेंगे, एटीन में से थ्री और ट्वेल्व में से फिफ्टीन को लेफ्ट कर दिया। आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड आपके क्या बन जाता है, थ्री में से सिक्स लेफ्ट करें तो माइनस का थ्री, ट्वेंटी वन में से नाइन लेफ्ट करें तो ट्वेल्व, एटीन में से थ्री लेफ्ट करें तो फिफ्टीन, ट्वेल्व में से फिफ्टीन लेफ्ट करें तो माइनस का थ्री। ये है आपकी इक्वेशन नंबर वन जो आपने लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व किया। राइट हैंड साइड क्या है, three into B minus A, three बाहर रहेगा, बी और ए की जगह उसके मैट्रिसेस रिप्लेस कर देंगे, थ्री बाहर। अब आप देख सकते हैं ब्रैकेट बी की जगह मैंने वो मैट्रिसेस रिप्लेस किया, माइनस ए की जगह वो मैट्रिसेस जो ए में दिया हुआ है उसके नंबर्स कहते हैं यहाँ पे रिप्लेस कर दिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट सॉल्व करेंगे, यानी दोनों मैट्रिसेस को हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं थ्री इंटू मैट्रिसेस में आपको नजर आ रहा है वन में से टू लेफ्ट किया है, सेवन में से थ्री लेफ्ट किया है, सिक्स में से वन लेफ्ट किया है, फोर में से फाइव को लेफ्ट किया है। लेफ्ट करने से जो बच जाता है वो आप देख सकते हैं three into minus one into four, five and minus one. Next time में आप थ्री को इस मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई करेंगे, ये स्केलर मल्टीप्लिकेशन है, तो आप देख सकते हैं कि राइट हैंड साइड पे क्या बन जाता है, माइनस का थ्री, ट्वेल्व, फिफ्टीन और थ्री को माइनस वन से मल्टीप्लाई करें तो माइनस का थ्री। ये है आपकी इक्वेशन नंबर टू। अब आप देख सकते हैं from equation one into left hand side किसके बराबर है, राइट हैंड साइड के। यही हमने प्रूफ करना था। नेक्स्ट हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू क्या है, if A is equal to iota zero one and minus iota, ये एक मैट्रिसेस है, कॉम्प्लेक्स फॉर्म के मैट्रिसेस है, इसे शो करना है ए की पावर फोर किसके बराबर है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स ऑफ ऑर्डर टू के। इसका सोल्यूशन we know that, हम जानते हैं ए स्क्वायर किसके बराबर होगा, A dot A. A dot A का मतलब है ए मैट्रिसेस को ए मैट्रिसेस से आपने क्या करना है, मल्टीप्लाई। ए मैट्रिसेस क्या है, iota zero one and minus iota, फिर ए मैट्रिसेस लिखा iota zero one and minus iota. हम क्या करेंगे, इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे। मल्टीप्लीकेशन के लिए कंडीशन क्या होती है कि आपने सबसे पहले ये देखना है कि फर्स्ट मैट्रिसेस का जो ऑर्डर है वो क्या है, two cross two. Second order जो मैट्रिसेस है उसका ऑर्डर भी क्या है, two cross two. First matrices के कॉलम की तादाद और सेकंड मैट्रिसेस की रो की तादाद अगर सेम है तो मैट्रिसेस मल्टीप्लाई हो सकते हैं, अदरवाइज मैट्रिसेस मल्टीप्लाई नहीं होती। पर ये मैट्रिसेस सेम ऑर्डर का है, यानी कि दोनों के ऑर्डर सेम है, तो इसलिए हमें इसे चेक करने की जरूरत भी नहीं है। आप इन्हें मल्टीप्लाई करें। मल्टीप्लाई करने का भी तरीकाकार है। हमने फर्स्ट को क्या करना है कि फर्स्ट रो लेने हैं पहले मैट्रिसेस की और सेकंड मैट्रिसेस का कॉलम लेना है फर्स्ट। तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम अगर हम मल्टीप्लाई करें तो अयोटा को अयोटा से मल्टीप्लाई करें तो अयोटा प्लस जीरो को जब वन से मल्टीप्लाई करें तो जीरो क्रॉस वन। आप देख सकते हैं first row second column, iota को जीरो से मल्टीप्लाई किया प्लस जीरो को माइनस अयोटा से मल्टीप्लाई किया। सेम इसी तरह सेकंड रो फर्स्ट कॉलम, तो वन को अयोटा से मल्टीप्लाई किया प्लस माइनस अयोटा को वन से मल्टीप्लाई किया। Next second row second column, one को जीरो से किया प्लस माइनस अयोटा को मल्टीप्लाई किया माइनस अयोटा से। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं iota square plus zero, zero plus zero, iota minus iota, zero plus iota square. Next step में अयोटा स्केयर बच जाता है, वहां पे जीरो बच जाता है, यहाँ पे जीरो क्योंकि ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं, और यहाँ पे जस्ट अयोटा का स्केयर बच जाता है। ये है आपका ए स्केयर मैट्रिक्स। नेक्स्ट स्टेप में मैंने क्या किया है, मुझे तो ए फोर चाहिए, तो ए फोर को मैंने बनाने के लिए ए स्केयर को दोबारा ए स्केयर से मल्टीप्लाई किया। तो ए स्केयर मैट्रिक्स क्या, iota square zero zero and iota square, और नेक्स्ट ए स्केयर मैट्रिक्स में भी वही लिखा है, iota square zero zero and iota square. इन्हें मल्टीप्लाई करने के लिए आसान सा तरीका वही मैंने पहले आपको बता दिया कि फर्स्ट के कॉलम की तादाद और सेकंड की रो अगर सेम हो तो हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज वो मल्टीप्लाई नहीं होती मैट्रिसेस। पर इनके ऑर्डर सेम है तो ये मल्टीप्लाई इजीली हो जाएंगे। देखिए आपको नजर आ रहा होगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि फर्स्ट रो को आपने फर्स्ट कॉलम से करना है, फिर फर्स्ट रो को आप लोगों ने सेकंड कॉलम से करना है। तो अयोटा स्क्वायर को मल्टीप्लाई किया अयोटा स्क्वायर से प्लस जीरो को जीरो से। नेक्स्ट टाइम में आप देख सकते हैं अयोटा स्क्वायर को जीरो से किया प्लस जीरो को अयोटा स्क्वायर से किया। ये आप देख सकते हैं ये क्या आते हैं, ये प्लस क्या है, यहाँ पे प्लस का साइन आना है। नेक्स्ट स्टेप में क्या किया है मैंने, इस सेकेंड रो को मैंने फर्स्ट कॉलम से किया, जीरो को अयोटा स्क्वायर से प्लस अयोटा स्क्वायर को जीरो से। नेक्स्ट स्टेप में क्या किया है हमने, second row second column, zero को जीरो से किया है प्लस अयोटा स्क्वायर को मल्टीप्लाई किया है किससे, अयोटा स्क्वायर से। आप देख सकते हैं iota square plus zero, zero plus zero और zero plus zero, zero plus iota की पावर फोर। नेक्स्ट टाइम में क्या बच जाता है, आप जानते हैं अयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन होती है, तो अगर अयोटा स्क्वायर माइनस वन के बराबर है तो iota four basically iota square का स्क्वायर, तो अयोटा स्क्वायर माइनस वन है तो माइनस वन का स्क्वायर किसके बराबर होगा, वन। तो मैंने अयोटा की फोर की जगह क्या लिख दिया, वन प्लस जीरो, जीरो खत्म हो जाएगा, zero plus zero zero, zero plus zero zero. यहाँ पे भी मैंने जीरो प्लस अयोटा फोर की जगह वन लिख दिया। ये आप देख सकते हैं किसके बराबर है, आई टू के। आई टू मीन के identity matrix of order two. यही हमने प्रूफ करना था बेटा, ए की पावर फोर को मैंने किसके इक्वल प्रूफ करना था, आई टू के।
नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? फाइंड एक्स एंड वाई, यानी आपने एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करना है। इफ फर्स्ट पार्ट में आप देख सकते हैं कि x plus three one minus three and three y minus four, ये मैट्रिसेस किसके बराबर दिया हुआ है? Two one minus three and two के। यहाँ से आप लोगों ने अननोन वैल्यूज फाइंड करनी है एक्स एंड वाई। इसका सोल्यूशन हम देखते हैं। X plus three one minus three into three y minus four is equal to two one minus three and two. आपको नजर आ रहा होगा ये दोनों के दोनों मैट्रिसेस इक्वल हैं। अगर ये इक्वल हैं तो हम by definition of equal matrices x plus three फिर किसके बराबर होगा? टू के, और थ्री वाई माइनस फोर किसके बराबर होगा? टू के, क्योंकि वन वन के बराबर है और माइनस थ्री इसके माइनस थ्री के बराबर है, क्योंकि इन दोनों के ऑर्डर भी सेम है और इनके कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स भी सेम है। तो x प्लस थ्री को मैंने टू के बराबर रख लिया। यहां से आप नजर आ रहा होगा आप लोगों को ये प्लस का थ्री उस साइड पे जाके माइनस का हो जाएगा। यहां से x की वैल्यू क्या मिलेगी? माइनस का वन। नेक्स्ट मैंने क्या किया, थ्री वाई माइनस फोर को किसके इक्वल रख लिया? टू के। तो यहाँ पे ये माइनस का फोर है, उस साइड पर जाके क्या हो जाएगा? प्लस का three y is equal to six and next time में y is equal to two, क्योंकि मैंने क्या किया है y is equal to six over three, three ने सिक्स को कैंसिल किया तो टू, वाई की वैल्यू आपको क्या मिल गई? टू। नेक्स्ट सेकंड पार्ट है find x and y if. आप देख सकते हैं यहाँ पर भी x और y की वैल्यू ही कैलकुलेट करनी है, मगर इस पार्ट के अंदर आपको नजर आ रहा है x plus three one minus three three y minus four is equal to y one and minus three and two x. आपने क्या करना है कि ये दोनों के दोनों मैट्रिसेस इक्वल है, एक्स वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। इसका सोल्यूशन में आप देख सकते हैं x plus three one minus three three y minus four किसके बराबर है? Y one minus three and two x के। मैंने क्या किया है, by definition of equal matrices x plus three किसके बराबर लिया? वाई के, और थ्री वाई माइनस फोर किसके बराबर ले लिया? टू एक्स के। आप देख सकते हैं एक्स प्लस थ्री किसके बराबर है? वाई के। यहां से उन्होंने एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर ली। एक्स की वैल्यू मैंने क्या कैलकुलेट की? प्लस का थ्री उस साइड पे जाके क्या हो जाएगा? माइनस का। ये है आपकी equation number one. Next step में आप देख सकते हैं मैंने थ्री वाई माइनस फोर किसके बराबर ले लिया? टू एक्स के। यहां पर मैं क्या करूंगा, वो जो एक्स की वैल्यू है वाई माइनस थ्री, वो इक्वेशन की में जो इक्वेशन नंबर वन में है वो मैंने यहां पर रिप्लेस कर देना है। तो आप देख सकते हैं three y minus four is equal to two और एक्स की जगह मैंने उसकी वैल्यू रिप्लेस कर दी y minus three. Three y minus four is equal to two y minus six, ये प्लस का टू वाई है उस साइड पे जाके माइनस का, ये माइनस का फोर है वो इस साइड पे जाके क्या हो जाएगा? प्लस का फोर। आप देख सकते हैं y is equal to क्या बच जाता है? माइनस का टू, क्योंकि ये बच जाता है y और यहाँ से बच जाता है माइनस टू। तो यहाँ पे y की वैल्यू आपको क्या मिल गई? माइनस का टू। पुट कर देना इसको इक्वेशन नंबर वन में, तो x की वैल्यू क्या मिल जाती है? माइनस टू माइनस थ्री किसके बराबर है? माइनस फाइव के। तो ये आप लोग को x और y की वैल्यू मिल गई। नेक्स्ट है question number four. Question number four क्या है? एक मैट्रिसेस ए दिया हुआ है और एक बी मैट्रिसेस दिया हुआ है। आपने मालूम क्या करना है? Find the following matrices. First part में four a minus three b, यानी आप एक फोर एक स्केलर नंबर है उसको ए मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, थ्री बी एक स्केलर नंबर है उसको बी मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई करना है और उन दोनों को बाद में क्या कर देना है? सब्ट्रैक्ट करना है।
आप इसका सोल्यूशन देख लें। फोर यानी कि ये मैंने कंसीडर किया four a minus three b यानी four as it is a की जगह वो मैट्रिसेस की value minus three as it is b की जगह उस मैट्रिसेस की वैल्यू। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं कि मैंने क्या किया, फोर एक स्केलर नंबर है उसको पूरे मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई किया, थ्री एक स्केलर नंबर है उसको भी मैट्रिसेस से मल्टीप्लाई किया। Minus four, eight, twelve, four, zero and eight क्योंकि फोर से मल्टीप्लाई करने से आता है, minus as it is three से मल्टीप्लाई करने से zero nine six and three minus three and six. आप देख सकते हैं इसकी मजीद सिंप्लीफिकेशन, ये सब्ट्रैक्ट कैसे हुआ क्योंकि दोनों के ऑर्डर सेम है, ऑर्डर सेम हो तो हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। Minus four and minus zero, eight और माइनस का नाइन, ट्वेल्व में माइनस सिक्स और फोर में से थ्री लेफ्ट कर दें, जीरो में से माइनस करना है माइनस थ्री वो प्लस थ्री हो जाएगा और एटीन में से लेफ्ट करना है सिक्स। नेक्स्ट टाइम में आप देख सकते हैं ये क्या बच जाता है, माइनस का फोर माइनस का वन और प्लस का सिक्स, वन और थ्री और क्या बच जाता है टू। हेंस ये आप लोगों का four a minus three b का आंसर है। यह है क्वेश्चन नंबर फोर का फर्स्ट पार्ट। चलते हैं इसके सेकंड पार्ट में। सेकंड पार्ट में आपको नजर आ रहा होगा a plus three into b minus c, यानी आप लोगों ने ब्रैकेट में आपको नजर आ रहा है बी माइनस ए, पहले बी माइनस ए सॉल्व करेंगे, उसको एक स्केलर नंबर थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और बाद में हम ए में इसको क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। कंसीडर कर लें बी माइनस ए, बी की जगह उसकी वैल्यू और ए की जगह उसकी वैल्यू मैंने यहाँ पे रिप्लेस कर दी। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं मैंने इसको सब्ट्रैक्ट किया है तो आपको नजर आ रहा होगा जीरो, ये माइनस और ये माइनस, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, थ्री में से टू लेफ्ट किया, टू में से माइनस किया थ्री, वन में से लेफ्ट किया वन और माइनस वन में से माइनस किया जीरो और टू में से लेफ्ट किया माइनस का टू। सिंप्लीफाई करें तो बी माइनस ए का आंसर आता है one one and minus one zero minus one and zero. Next time में आप देख सकते हैं मैंने कंसीडर कर दिया जो आप लोगों ने मालूम करना है a plus three into b minus c. क्या करेंगे, इक्वल ए की value as it is plus three, ये बी माइनस ए की वैल्यू ये मैं निकाल चुका हूं, ये वैल्यू आप लोगों ने यहाँ पे रिप्लेस कर दी। सबसे पहले आप थ्री से मल्टीप्लाई करें, जब आप थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो आप देख सकते हैं थ्री को वन से मल्टीप्लाई करें थ्री, थ्री को वन से करें तो थ्री, थ्री को माइनस वन से minus three, three zero zero, three को माइनस वन से माइनस थ्री और ये जीरो। नेक्स्ट टाइम में मैंने इन दोनों को ऐड कर लिया क्योंकि ऑर्डर सेम है, आप ऐड कर सकते हैं, तो ये बन जाता है minus one plus three, two plus three and three minus three, one plus zero and zero minus three and two plus zero. तो नेक्स्ट टाइम में आप देख सकते हैं two five zero one and minus three and two, ये आप लोगों का आंसर है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट है question number five. Question number five में आप लोगों ने एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है आप लोगों को जो मैट्रिसेस दिया हुआ है वो two zero x one y and three plus two as it is. Next matrices में क्या दिया हुआ है, one x y zero two and minus one is equal to bracket four minus two and three one six और वन। ये जो मैट्रिसेस है लेफ्ट साइड वाली वो राइट साइड के क्या है, इक्वल है। आप लोगों ने एक्स और वाई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ये वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए आप कंसीडर कर लें लेफ्ट साइड और राइट साइड मैंने इकट्ठे ले लिया, two zero x one y three plus two into one x y zero two and minus one किसके बराबर है, four minus two three one six and one. सबसे पहले मैं क्या करूंगा, two zero x one y three as it is plus two से पहले इनको मल्टीप्लाई किया। आप देख सकते हैं मल्टीप्लिकेशन स्केलर, स्केलर नंबर से टू वन ज़ा टू, टू को एक्स से किया टू एक्स, टू को वाई से किया तो टू वाई, टू में टू को जीरो से मल्टीप्लाई किया जीरो, टू को टू से किया तो फोर, और टू को माइनस वन से करें तो माइनस का टू, इक्वल के उस साइड पर वही मैट्रिसेस है जो आपकी लेफ्ट साइड पर चलते आ रहे हैं। अब आप क्या करेंगे, दोनों मैट्रिसेस को ऐड करेंगे। आपको नजर आ रहा है कि ये मैट्रिसेस और ये मैट्रिक्स दोनों के ऑर्डर सेम है, तो आप ऐड कर सकते हैं two plus two, zero plus two x, x plus two y, one plus zero and y plus four और थ्री माइनस का two is equal to four minus two three one six and one. ये मैट्रिसेस एज इट इज चलेगा। नेक्स्ट स्टेप में आप देख सकते हैं टू प्लस टू फोर है, जीरो प्लस टू एक्स, क्योंकि अल्फाबेट में न्यूमेरिकल वैल्यूज ऐड नहीं हो सकती, ये है जीरो प्लस टू एक्स किसके बराबर है टू एक्स के, और x plus two y as it is one plus zero one और वाई प्लस फोर, और थ्री में से टू लेफ्ट करें तो वन बच जाता है, और राइट साइड पर four minus two three one six and one, ये matrices as it is. Next step में आप देख सकते हैं by definition of equal matrices, equal matrices के मुताबिक आप देख सकते हैं फोर किसके बराबर है फोर के, टू एक्स फिर मैंने किसके बराबर लिख सकता हूँ माइनस टू के, तो आप देख सकते हैं टू एक्स किसके बराबर है माइनस टू के, एक्स प्लस टू वाई वो किस चीज़ के बराबर है थ्री के। सबसे पहले मैंने यहाँ से x की वैल्यू निकाली, टू मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा डिवाइड, तो x is equal to minus two over two, ये कैंसिल करें तो x की वैल्यू क्या बन जाती है माइनस का वन। इसी तरह आप देख सकते हैं नेक्स्ट स्टेप में क्या किया मैंने, y प्लस फोर को किसके इक्वल लिख लिया सिक्स के। आप देख सकते हैं ये प्लस का फोर है, उस साइड पे जाके क्या हो गया माइनस का, तो यहाँ से y की वैल्यू आपको क्या मिल गई है टू। इस तरह के डिफरेंट क्वेश्चंस भी होंगे एक्सरसाइज के अंदर, हम डिफरेंट के डिफरेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। वो क्वेश्चंस क्या होंगे कि अगर मैट्रिसेस के ऑर्डर सेम हो तो आप ऐड भी कर सकते हैं, अगर मैट्रिसेस के ऑर्डर सेम हो तो आप सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। अगर आपके स्केलर मल्टीप्लिकेशन है तो वो क्या है कि अगर कोई स्केलर नंबर हो और एक मैट्रिसेस दिया हो तो आप स्केलर नंबर का मतलब ये होता है कि आप तमाम नंबर से उस मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई करवाते हैं। इसी तरह ऐड एंड सब्ट्रैक्ट किया जाता है, और मल्टीप्लिकेशन का रूल कुछ और है मैट्रिसेस का, ये है स्केलर मल्टीप्लिकेशन जो ये आपने सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। स्टूडेंट्स ये तमाम के तमाम क्वेश्चंस जो मैंने आपको पहले पांच करवाए ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चंस थे। बाकी मजीद नेक्स्ट आगे जो क्वेश्चंस हैं वो हम नेक्स्ट लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।